जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों, बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन रहते हैं या बहुत सारे बच्चे जितने भी SSC GD की तैयारी कर रहे हैं, उनका मेरे से जो ज़्यादातर क्वेश्चन रहता है वो रहता है कि सर आप तैयारी कैसे करते हो, आपने तैयारी कैसे की थी, SSC GD का जब फॉर्म भरा था आपके नंबर कितने आए थे आपके। तो दोस्तों, हमारे टाइम में और आपके टाइम में एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस है। हमारे समय में क्या हुआ था, SSC GD का फिजिकल पहले हुआ था, उसके बाद में एग्जाम हुआ। तो जितने भी बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिनको ऐसा लग रहा था मैं फिजिकल फाइट नहीं कर पाऊंगा, उन्होंने क्या किया कि जब फिजिकल देने गए तब फिजिकल फाइट हुआ, तब जाके तैयारी की। उसके बाद में उनको दो तीन समय, किसी को दो महीने का टाइम मिला, किसी को तीन महीने का टाइम मिला, किसी को एक महीने का टाइम मिला, किसी को पैंतीस दिन चालीस दिन, इस प्रकार से टाइम मिला, क्योंकि एग्जाम की डेट उन्होंने उस हिसाब से ही सेट कर रखी थी और फिजिकल की डेटें अलग अलग थी। तो बहुत सारे बच्चों को ये रहते हैं कि सर आपके कितने नंबर थे, आपने कैसे तैयारी की थी, एक बार आपकी तैयारी के बारे में बता दीजिए, और कौन-कौन सी बुक इस समय की सबसे बेस्ट बुक है, अभी हमको कौन सी बुक से तैयारी करनी चाहिए ताकि हम एग्जाम को क्रैक कर सकें, बहुत ही अच्छे नंबर ला सकें। तो दोस्तों, मेरे समय में जब मैंने तैयारी की थी उस समय मैंने कई बार बोल चुका हूँ, मैंने ज़्यादा तैयारी नहीं की थी, मैंने इसकी समथिंग दो महीने के आसपास बढ़िया से तैयारी की थी, क्योंकि फिजिकल करके आने के पैंतीस दिन बाद में मेरा एग्जाम था और उसे मैं थोड़े बहुत ही पढ़ा था, क्योंकि फिजिकल उस समय आप सभी को पता, आप में से कई बच्चे ऐसे होंगे जिनको ऐसा लग रहा है कि मैं फिजिकल करेक्ट नहीं कर पाऊंगा या फिजिकल मेरे से होगा नहीं, या पाँच किलोमीटर की रनिंग है तो मैं कैसे करूंगा। कईयों को जिन्होंने आज तक रनिंग नहीं किया उनको पाँच किलोमीटर पता नहीं कितनी बड़ी रनिंग लगती, जबकि ऐसा होता है कि पाँच किलोमीटर का छुआ रनिंग है, यानी बिल्कुल धीरे धीरे भी दौड़ेगा तो भी आ जाएगा। चौबीस मिनट का समय बहुत होता है। SSC GD में जो टाइमिंग दी जाती है बहुत ही अच्छी टाइमिंग दी जाती है रनिंग के लिए। तो अब आपके फिजिकल पहले है नहीं, सबसे पहले आपका एग्जाम है, तो आपको ज़्यादा फोकस करना है एग्जाम में। जो बच्चा एग्जाम फाइट कर लेगा ना, उसके पास में एक मोटिव भी होता है कि चलो मैंने एग्जाम फाइट कर लिया, फिजिकल करे कर दूंगा, तो वो एक प्लस पॉइंट होना चाहिए। तो अब आपके लिए नंबर लाना बहुत ज़्यादा है। मेरे, मैंने, मैंने कई बार बोल चुका हूँ, मेरे तिरासी नंबर थे, लेकिन वो सोचिए ना किस कंडीशन में थे, और उसमें मेरिट रही थी अठहत्तर। दो हज़ार सत्रह वाली जो वैकेंसी में, दो हज़ार पंद्रह वाली जिस वैकेंसी में मेरा सिलेक्शन हुआ, तो उस समय मेरिट रही थी अठहत्तर, मेरे से तिरासी नंबर, और बहुत ही कम टाइम में। लेकिन होता क्या है कि ज़्यादातर लोग आपने देखे होंगे जो दो दो साल से, तीन तीन साल से, चार चार साल से पढ़ रहे हैं, लेकिन नंबर उनके बन नहीं रहे हैं। उसका रीजन है कि वो वो चीज़ नहीं पढ़ रहे जो चीज़ें पढ़नी है। आपको हर एक वैकेंसी के लिए हर एक क्राइटेरिया जानना पड़ेगा, उसकी क्या लेवल है उसका। अब आप अगर मुझे बताओ कि आईपीएस की तैयारी कर रहे हो, जीडी का लेवल पढ़ोगे हो जाएगा क्या, या आईपीएस की तैयारी कर रहे हो जीडी का एग्जाम दोगे, तो आईपीएस की तैयारी के लिए कितना समय चाहिए, जीडी का एग्जाम के लिए कितना समय चाहिए। आप लेवल देखिए, आपका दिमाग चलता नहीं है ज़्यादा। बहुत सारे बच्चे ऐसे बोलते हैं चलता है क्या, आप ऐसी चीज़ें पढ़ते हो जो काम की नहीं है।
तो सबसे पहले आपको सिलेक्टेड चीजें पढ़नी है और उनमें महारत हासिल करनी है। मैथ का एक लेवल होता है SSC GD के लिए, जीडी का पेपर है जनरल ड्यूटी के लिए, आपको पता आईपीएस का पेपर नहीं है। तो जीडी का पेपर का एक लेवल होता है, सीपीओ का पेपर का एक अलग लेवल होता है, सबका एक अलग अलग लेवल सेट है। रीजनिंग का भी इसमें एक अलग लेवल है कि एक जीडी जनरल ड्यूटी करने वाले इंसान का जो रीजनिंग होता है या उसकी जो माइंड एबिलिटी होती है वो कितनी होनी चाहिए, इसका एक लेवल सेट होता है, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आते हैं। ये आप क्या करोगे, टफ क्वेश्चन लेके बैठ जाओगे, बहुत ही ज्यादा टफ क्वेश्चन लेके बैठ जाओगे, उनको मिलाते रहोगे, फिर बोलोगे सर हमसे नहीं हो रहा है, हमसे मैथ नहीं आ रही। अरे आप इजी से शुरू करिए और जीडी का लेवल देखिए। लेवल देखने के लिए सबसे पहले क्या करनी है, आपको बुक ऐसी सेलेक्ट करनी है जिनसे आपको समझ में आए। ये नहीं देखना कि बहुत सारी बुक आ रखी है मार्केट में, बड़ी बड़ी बुक साइज देखिए। अरे आप अपना देखिए, आपका दिमाग किस लेवल का, आपको किस प्रकार की बुक चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको कुछ बुक सजेस्ट कर रहा हूं जो बिल्कुल लो लेवल का, जो पहली बार बच्चे तैयारी कर रहे हैं या जिन्होंने अब तक तैयारी नहीं की या जिनका दिमाग कम चलता है, जिनको लगता है कि मुझे बहुत कम याद होती है, जीके कम याद होती है, मैथ कम समझ में आती है, उनके लिए उनको कौन कौन सी बुक लेनी चाहिए ताकि वो अच्छे से तैयारी कर पाए। उसका लेवल बुक का, आप दूसरे के सजेस्ट की हुई बुक ले लेते हो, अब दूसरे का दिमाग बहुत अच्छा चलता है, आपका चलता नहीं। तो इसके लिए कौन कौन सी बुक लेनी चाहिए दोस्तों, सबसे पहले मैं कई बार बोल चुका हूं कि आपके पास में सबसे पहले जिस भी वैकेंसी जाओ, चाहे SSC GD जाओ, चाहे सीएचएसएल जाओ, चाहे दिल्ली पुलिस, सीपीओ, जो भी वैकेंसी आप देख रहे हो, उसके ओल्ड पेपर प्लस उसके मॉडल पेपर आपके पास में होने ही चाहिए। ओल्ड पेपर की बुक आपके पास में होनी चाहिए, इसीलिए ताकि आपको पता चले इस भर्ती का लेवल क्या है, इसमें किस प्रकार। आप अगर 10-12 ओल्ड पेपर देख लोगे ना, 15-20 ओल्ड पेपर देख लोगे तो आपको क्या होगा, पता चल जाएगा कि इसका लेवल क्या है, किस लेवल के क्वेश्चन बनते हैं। कई क्वेश्चन रिपीट होते हैं तो उनका भी आपको पता चलेगा, इसमें रिपीटेशन भी बहुत होता है। तो सबसे पहली बुक आपके पास में होनी चाहिए मॉडल पेपर और ओल्ड पेपर की एक बुक। तो उसके लिए दोस्तों ये बुक है अग्रवाल पब्लिकेशन, शानदार बुक है और इसमें कम से कम 15 ओल्ड पेपर है और 20 से ज़्यादा प्रैक्टिस पेपर है। बहुत ही शानदार बुक है, मैं भी इसको देखा हूँ, पढ़ा हूँ, इसीलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। ये बुक मैं भी दिखा दूंगा, मैंने भी बहुत सारे इनके क्वेश्चन देखे हैं, बहुत ही शानदार बुक है, अच्छे से बनाई हुई है। और अगर आप इसको लेना चाहते हो तो दोस्तों इस बुक के लिए सजेशन में मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर जाके क्लिक करिए और आप जाके देख लीजिए अमेजन पे यह बेस्ट सेलर बुक भी है। बेस्ट सेलर बुक ऐसे ही नहीं होती दोस्तों, बेस्ट सेलर बुक का मतलब है कि जो भी बंदा इसको परचेज कर रहा है उसने वापस रिटर्न नहीं की, इसकी सेलिंग बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि रिटर्न नहीं कर रहे। बहुत ही शानदार बुक है, मैंने खुद ने चेक की है, बहुत ही ज़बरदस्त बुक है। पैंतीस के समथिंग आपको इसमें मॉडल पेपर ओल्ड पेपर मिला के मिल रहे हैं एक छोटी सी बुक में, बहुत ही कम प्राइस में। तो मेरे ख्याल से आपके पास में होनी चाहिए, तो आप जरूर परचेज कर लीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। इसके बाद में आपको अलग-अलग और बुक बता रहा हूँ, वो बुकें भी आपके पास में अगर हो, उनमें से एक एक बुक भी हो तो भी आपको एक बार तैयारी शुरू कर देना, और बाद में मैं धीरे धीरे आपको सजेस्ट करता रहूंगा मार्केट में जो सबसे शानदार बुक रहेगी वो। तो अभी प्रेजेंट टाइम के लिए सबसे शानदार बुक है ये आपके पास में होनी चाहिए। दूसरी बात, बुक आपके पास में जीके की लूसेंट बुक, जीके की लूसेंट बुक डिस्क्रिप्शन वाली बुक होनी चाहिए, जो चौड़ी सी बुक आती है वो आपके पास में होनी चाहिए। उस, उसके साथ में एक वस्तुनिष्ठ बुक भी होनी चाहिए। अगर आप परचेज कर करो तो एक छोटी गाइड बुक जो कि क्विक क्वेश्चनों की होती है वो भी हो सकती है, लेकिन ये तीनों बुक आपको एक साथ परचेज नहीं करनी। अभी जो टाइम है SSC GD का, अभी के समय में आपके पास में जो बुक होनी चाहिए वो है लूसेंट की बुक। लूसेंट की डिस्क्रिप्शन जो गाइड है वो आपके पास में अभी प्रेजेंट टाइम में होनी चाहिए, क्योंकि उसमें जो पूरा मैटर दिया होता है अच्छे से दिया होता है, उसके क्वेश्चनों को आप क्लेम भी कर सकते हो, उसमें कहीं पे भी मिसप्रिंट नहीं होते, तो वो बुक आपके पास में डिस्क्रिप्शन के साथ में होनी चाहिए। बहुत ही अच्छी बुक है, तो आपके पास में वो बुक होनी चाहिए जीके के लिए। इसके बाद में जैसे मैंने बोला एक वस्तुनिष्ठ बुक होनी चाहिए और एक छोटा क्विक क्वेश्चनों की बुक होनी चाहिए, लेकिन वो अभी आपको परचेज करने की जरूरत नहीं है। वो जो लास्ट का समय होता है एक दो महीने के अंदर, तब आपको वो परचेज करनी है। आगे अब बात करें मैथ के बुक की, ज्यादातर जो क्वेश्चन रहते हैं दोस्तों के वो रहते हैं सर मैथ की कौन सी बुक ले। मैथ की मार्केट में बहुत सारी बुक चल रही है, अग्रवाल बुक चल रही है, रामनिवास माथुरिया चल रही है, राकेश यादव बुक चल रही है, और भी कई प्रकार की जो मैथ की अभी प्रेजेंट टाइम में जो गाइड है, किरण पब्लिकेशन की भी मैथ की बुक चल रही है, बहुत सारी की बुक चल रही है। वो बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर इनमें इनमें से हम कौन सी लें, हमको कौन सा मेथड समझ में आएगा। दोस्तों आप सबको पता है हर एक बुक की एक खासियत होती है। रामनिवास माथुरिया की जो बुक है उसमें ट्रिक की क्वेश्चन आते हैं, उसमें ट्रिक दिखाई जाती है हर एक क्वेश्चन की, बहुत सारी ट्रिक होती है। तो जो नया बच्चा है उसके लिए वो ट्रिक पकड़ पाना थोड़ा सा ईजी होता है, मेथड भी पकड़ पाना थोड़ा मुश्किल होता है, तो वो बुक भी ले सकते हैं रामनिवास मथुरिया की। उसके अलावा राकेश यादव की जो नोट्स वाली जो बुक है मैथ की, वो बहुत अच्छी बुक है, तो मैं सजेस्ट करूंगा जितने भी बच्चे हैं वो बुक ले, राज राकेश यादव की जो मैथ वाली बुक है वो ज़्यादा ले। उससे अगर आपको समझ में आता तो ठीक है, अगर नहीं आता है तो फिर रामनिवास माथुरिया की बुक ले आप। मेरे ख्याल से उसे समझ में आ जाएगी क्योंकि काफ़ी अच्छे हैं और उनके फिर आपको अच्छे से समझाया हुआ है, उसको समझना थोड़ा सा ईजी है, नोट्स के रूप में वो बुक है, काफ़ी अच्छी बुक है, तो वो आप मैथ के लिए ले सकते हो। बाकी अगर कोई अच्छी, इससे भी अच्छी बुक आएगी तो मैं आपको जरूर सजेस्ट करूंगा। छोटी बुक अगर कोई आएगी तो अगर आप ये लेते हो, साथ में एक रामनिवास माथुरिया की छोटी बुक भी आती है, छोटी गाइड एक बड़ी आती है, एक छोटी भी आती है, तो वो भी मैं आपको बाद में बता दूंगा कि कौन सी बुक आपको लेनी है। लेकिन एक बार आप राकेश यादव के नोट्स बुक वो ले सकते हो। उसके बाद में जीके हो गया मैथ। रीजनिंग के लिए, रीजनिंग के लिए मेरा कहना यह है कि आप ज़्यादातर मॉडल पेपरों में भी रीजनिंग देखोगे, उनको ज़्यादा प्रैक्टिस करना मॉडल पेपरों में या ओल्ड पेपरों में उस रीजनिंग की प्रैक्टिस करनी है। रीजनिंग के लिए स्पेशली आपको बुक लेने की जरूरत जब आ जाती है जब घड़ी, पासा, इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं, आयु निकालना, इनके आपको मेथड नहीं पता होते। बाकी जो नॉर्मल चीज़ें हैं, कोडिंग डिकोडिंग या जो इनके नंबर दिए गए हैं वो तो नॉर्मल चीज़ें हैं, वो आपको पता भी होगी, तो उसके लिए आपको ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी क्योंकि वो तो नॉर्मल चीज़ें हैं। तो वो तो आप जल्दी से मॉडल पेपरों में करोगे या ओल्ड पेपरों में करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन जो ये है कैलेंडर हो गया, पासा हो गया, घड़ी हो गई, जो डिग्री वाले कोण हो गए, तो इनमें आपको एक बुक की जरूरत होती है। तो रीजनिंग के लिए किरण पब्लिकेशन की भी बुक आती है और भी रीजनिंग की बहुत सारी बुक आती है, और एक जो बड़ी बुक आती है उनमें भी रीजनिंग दी होती है। रीजनिंग के लिए मैं आपको स्पेशली अभी कोई बुक इसलिए सजेस्ट नहीं करा फाइनली, क्योंकि रीजनिंग के लिए आपको जितनी मैक्सिमम आपके दोस्तों के पास में अगर कोई बुक है तो उससे मिला लीजिए, ऑनलाइन कोई क्वेश्चन आ रहे हैं उससे मिला लीजिए, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है कोई उसमें रीजनिंग तो उससे मिलाई। रीजनिंग में आपका माइंड ओपन होना चाहिए। इन दो चार टॉपिक पे आपको वीडियो मिल जाएंगे यूट्यूब पे, और नहीं तो हमारा जो दूसरा चैनल है COMMANDO ACADEMY, सॉरी दूसरा क्या इस चैनल COMMANDO ACADEMY, इस पर भी आपको कैलेंडर पासा वासा ये सब पढ़ाए जाएंगे, तो आप उस समय आप अच्छे से पकड़ कर लेना इसकी। और रीजनिंग के लिए जब अच्छी कोई मार्केट में और बुक आएगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। अब बात करते, करते हैं हिंदी की, कि हिंदी के लिए सर कौन सी, हिंदी के लिए आपको मैं बता दूं, हिंदी के लिए नोट्स, जितने भी नोट्स आपको अगर कोई कहीं से नोट्स मिल जाते हैं किसी टीचर के, बहुत सारे टीचर्स नोट्स बताते हैं हिंदी के, वो अगर मिल जाए अच्छी बात है, नहीं मिलते तो मैं आपको पीडीएफ, पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए या मेरे इंस्टाग्राम से जुड़ जाइए। जो हिंदी की पीडीएफ है, ये मुहावरों की, लोकोक्तियों की, या जो भी इसके जो खास खास मैटर होते हैं हिंदी में, संधि, संधि कई बार कई बुकों में इतनी लंबी चौड़ी दी हुई होती है, SSCGD में आती है इतनी सी, तो फिर इतनी लंबी चौड़ी हिंदी पढ़ने की जरूरत नहीं। आपको मेन फोकस आपका होना चाहिए, आपको टारगेट हिट करना है, बाकी के साइड में देखना। मछली इतनी बड़ी है, आपको आंख में तीर मारना तो आंख का सोचिए ना। SSC GD के लिए अगर आपको हिट करना है तो आप जितनी लेवल है उसी से पढ़िए ना, इतना बखेड़ा करने की क्या जरूरत है दिमाग में, आप जो आ रहा है वो भी भूल जाओगे। तो ऐसी गलती नहीं करना है। इसीलिए क्या करना है, हिंदी के आपको एक तो कोई जो टेंथ क्लास नाइन्थ क्लास उनकी ग्रामर की बुक होती है वो भी ले सकते हो, उसमें भी लोकोक्ति मुहावरे आते हैं, इनमें से टेंथ लेवल का ही आता है। तो टेंथ लेवल से नीचे आपके पास में हिंदी कोई गाइड है किसी बच्चे की ग्रामर, तो वो आप पढ़ सकते हो। एक मार्केट में छोटी छोटी हिंदी की गाइड आती है नोट्स बुक की, उसको लीजिए। संधि विच्छेद ये नॉर्मल से आते हैं, उनको वहाँ से तैयार कीजिए और अपनी तैयारी को अच्छे से करिए। अगर कोई क्विक क्वेश्चन है कि जो बाकी नोट्स है वो आपको मैं जैसे एग्जाम आएंगे तो आपको टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दूंगा, आपको सजेस्ट कर दूंगा, उसकी कोई चिंता करने की आपको जरूरत नहीं है। जितने बच्चे जुड़े रहेंगे उनको जितना मैं हो सकूंगा पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा नोट्स की, हर एक सब्जेक्ट के नोट्स की आपको पीडीएफ में टेलीग्राम ग्रुप पे देता रहूंगा, तो वहां से आपको जुड़ जाएंगे और आपको अच्छे से तैयारी करनी है। ये मटेरियल आपके पास में होना चाहिए। अगर आपको नब्बे नंबर पिचासी नंबर अगर लाने ही एग्जाम है दोस्तों, ये जरूरी नहीं है कि आपको कितना आता है, ये जरूरी है कि आप जिस एग्जाम में दे रहे हो उसके लिए आपको कितना आता है, उसका लेवल। अब मान लो साइन थीटा कोस थीटा आप पढ़ते रहो, बहुत ही टफ प्रश्नावली है, आपको नहीं आती, अरे तो एग्जाम में तो भी तो नहीं आती ना यार, ये तो नहीं आती तो हमको क्या करना, हमको एग्जाम में साझा आती है साझा आनी चाहिए, अनुपात समानुपात आती है अनुपात समानुपात आनी चाहिए, औसत आती है औसत आनी चाहिए, प्रतिशत आती है प्रतिशत आनी चाहिए। साइन थीटा कोस थीटा का क्या करना है जब एग्जाम में ही नहीं आती तो। तो इसलिए जो एग्जाम के लिए जरूरी है वो आपको जरूरी है, क्या आता क्या आता ये जरूरी नहीं, आपके लिए क्या जरूरी है वो आपको आना जरूरी।